KK pathak के आदेश पर सिवान के DEO का रोका गया वेतन। ये वेतन क्यों रोका गया है बताती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं प्रार्थना और आप देख रहे हैं deswanews. शिक्षा विभाग को दुरुस्त करने की कमान जब से शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak ने संभाली है, तब से उनके आए दिन नए नए आदेशों से हड़कंप मचा हुआ रहता है। ऐसे में अब खबर ये आ रही है कि सिवान के DEO का वेतन फिलहाल स्थगित करने को kk pathak ने आदेश दिया है। आपको बता दें कि यह आदेश इसलिए दिया गया क्योंकि सिवान के DEO के ऊपर यह आरोप लगाया गया है कि शिक्षा नियुक्ति प्रक्रिया में उन्होंने बाधा डाला था। इतना ही नहीं, उनसे एक हफ्ते के अंदर स्पष्टीकरण पत्र भी मांगा गया है। और क्या कुछ है पूरा मामला, ये आपको बताया इस रिपोर्ट के जरिए।
अगले आदेश तक सिवान DEO का वेतन रोकने का आदेश, शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में बाधा पहुंचाने का आरोप, ias kk pathak ने की कार्रवाई। ias kk pathak काफी सख्त दिख रहे हैं। शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में बाधा पहुंचाने के आरोप में सिवान जिला शिक्षा पदाधिकारी DEO का वेतन बंद करने का आदेश जारी हुआ है। साथ ही उन्हें इस मामले में एक सप्ताह के अंदर स्पष्टीकरण देने को कहा गया। kk pathak के निर्देश पर शोध एवं प्रशिक्षण निदेशालय ने पत्र जारी किया है। आपको बता दें कि DEO को लिखे पत्र में कहा गया है कि जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान में निर्धारित क्षमता को बढ़ाने के लिए आपने प्राचार्य पर दबाव बनाया है। ऐसा नहीं करने पर कार्रवाई की धमकी देने की शिकायत प्राप्त हुई है। आपके इस कृत्य से संसाधन में बेवजह अव्यवस्था उत्पन्न हो रही है तथा प्रशिक्षण कार्य प्रभावित हो रहा है। कृपया इस संबंध में अपना स्पष्टीकरण एक सप्ताह के अंदर उपलब्ध कराना होगा। यही नहीं, आपका वेतन अगले आदेश तक स्थगित किया जाएगा। शोध संस्थान के आदेश की कॉपी निदेशक प्रशासन सह अपर सचिव शिक्षा विभाग बिहार patna कोषागार पदाधिकारी सिवान को सूचना एवं आवश्यक कार्य के लिए भेजी गई है। बिहार में 1,20,000 शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है। बीपीएससी की अनुशंसा के बाद सभी जिलों में काउंसलिंग का काम चल रहा है। बिहार सरकार युद्ध स्तर पर नवनियुक्ति शिक्षकों को नियुक्ति करवा रही है। 2 नवंबर को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार गांधी मैदान में नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटेंगे, जिसकी तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और 2 नवंबर को ये पत्र बांटे जाएंगे। Bureau report, deswanews.
तो देखा आपने कि kk pathak किस तरीके से सख्ती बरत रहे हैं। ऐसे में देखना ये होगा कि आगे चलकर कौन-कौन सी ऐसी चीजें शामिल आएंगी जो कि शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में बाधा बन चुकी हैं। तो ऐसे ही देश दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे deswanews और तब तक के लिए हमें दे इजाजत। धन्यवाद।